मेरे YouTube channel technical रसोई में आपका स्वागत है। आज हम POPCORN recipe लाए हैं। वैसे आप तो बहुत ही तरह के POPCORN बनाए और खाए होंगे, लेकिन आज हम उससे भी हटकर POPCORN की रेसिपी लाए हैं। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं, आपको ज़रूर पसंद आएगा। उसके लिए हम पहले लेंगे गार्लिक और चिल्ली, और इस तरह से हम दोनों का बारीक छोटे काट करके उसको हम इसी तरह से एकदम फिर से बारीक कर देंगे। इसी तरह से आप भी इसे एकदम बारीक कर सकते हैं। जब एकदम बारीक से हो जाएगा तभी हम POPCORN में डालेंगे तो इसका स्वाद गार्लिक का भी और मिर्ची का दोनों का स्वाद POPCORN में आ जाएगा। इस तरीके से हम बनाएंगे तो हमारे POPCORN में गार्लिक का भी स्वाद आ जाएगा। इस तरह से हम कढ़ाई रखेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब तेल अच्छे से हो जाएगा तब हम उसमें मिर्ची और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इस तरह से फिर हम बाद में उसमें POPCORN डालेंगे और हल्का सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। सारा डाल करके हम POPCORN को इसी तरह से चलाएंगे। थोड़ी देर छोड़ करके फिर इसी तरह से चलाएंगे। जब POPCORN से हल्का सा आवाज़ आने लगेगा चिटकने का, तब हम इसको ढकेंगे। इसके पहले हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और हल्का सा हल्दी पाउडर भी डालकर इसे चला देंगे। और जब आवाज़ आएगा तभी हम इसे प्लेट से ढक देंगे। और जब ये बढ़िया से पक जाएगा उसके बाद ही हम इसको प्लेट को हटाएंगे। जब POPCORN से आवाज़ आने बंद हो जाए तभी आप प्लेट को हटाएं। अगर उसके पहले हटाएंगे तो ये सारे POPCORN उछलेंगे और जलने का भी डर रहेगा। इसी तरह से फिर इसको खोलकर 10 मिनट के लिए छोड़ दें। जब आप इसे छोड़ देंगे खुला तभी इसमें से ये और क्रंचीपन बन जाएगा। और उसके बाद इसमें हल्का और नमक भी ऐड कर सकते हैं या अमचूर पाउडर या चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से अब हम मीठा वाला POPCORN, गुड़ का POPCORN बनाएंगे। ये भी एकदम अलग तरीका है। हम उसी तरह जैसे बनाए हैं, तेल गरम करेंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सा POPCORN डालेंगे। इसमें नमक या चाट मसाला और कुछ हम नहीं ऐड करेंगे। इसे तब तक छोड़कर रखेंगे जब ये चिटकने नहीं लगेगा। जब इसमें से चिटकने की आवाज़, POPCORN खिलने लगेंगे तब हम इसे फिर से ढक देंगे।
जब हम ढक कर रखेंगे इस तरह से आवाज़ आना बंद हो जाए तभी हम प्लेट को हटाएंगे। फिर उसके बाद हम थोड़ा सा गुड़ लिए और उसे एकदम बारीक कर लिए और उसे हम POPCORN में डाल दिए। और उसके बाद हम 1 चम्मच के लगभग उसमें घी भी डाल दिए और दोनों डालकर हम इसी तरह से POPCORN को चलाएंगे। आप जब भी डालें तो गुड़ को एकदम बारीक करके डालें और थोड़ा सा घी ज़रूर डालें और इसमें मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसी तरह से बढ़िया से ऊपर नीचे करके चलाते जाएं। ये थोड़ी देर में एकदम पिघल जाएगा और सारे POPCORN में इस तरह से चिपक जाएगा गुड़। फिर आप देखेंगे कि ये किस तरह से बहुत ही बढ़िया बनेगा। जब ये बढ़िया से बन जाएगा तब हम इसे एकदम सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तब थोड़ी 2-4 मिनट में ही ये एकदम बढ़िया से सेट हो जाएगा। तब हम इसे आप देखेंगे कि एक एक दाने को भी हम अलग कर सकते हैं और चाहे इसे टुकड़ों में काट लें या कुछ भी करके आप इसका अलग लुक भी दे सकते हैं। और ये खाने में तो बहुत ही बढ़िया होता है और ये बनाने में भी आसान है। आप एक बार ज़रूर इस तरीके को अपनाएं और खाएं। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस POPCORN में अगर आप 5 मिनट बाद खाएंगे तब ये और क्रंची बन जाएगा। इस तरह से आप इसे बनाकर किसी जार में स्टोर करके भी रख सकते हैं। बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। यह खाने में भी बहुत हेल्दी फूड है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई।